Hello everyone, a very good morning to all of you and welcome to physical shine pefi classes. Friends, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि एन वी एस टी जी टी और मिसलेनियस टीचर्स का फाइनल लिस्ट जारी हो चुका था और तो और उनकी ज्वाइनिंग भी स्टार्ट हो चुकी थी और बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स जो हैं एन वी एस जो है ज्वाइन कर कर जॉब कर रहे हैं। But friends, today agenda is there is not a single information updated in NVS site regarding your waiting list. So आज मैं आप लोगों को डिस्कस करूंगा और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर करूंगा सो that आप सभी लोग अपने जो फ्लैश बल्ब है उसको आप जगाकर एक नई ऊर्जा के साथ नई तैयारियों में जुट जाएं। सो फ्रेंड्स, जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो पहला जो टास्क है, पहला जो असाइंड टास्क है वो है NVS WAITING LIST कब तक जारी होगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, NVS WAITING LIST जारी होगा यह तो प्रूवन है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, NVS WAITING LIST जारी होगा। बट यह जो लिस्ट है यह कब तक आएगा इसका इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता दूं। पहला इन्फॉर्मेशन जो है मैं बता रहा हूं कि आपका जो वेटिंग लिस्ट जो आएगा वो दिसंबर तक आएगा। ठीक है, दिसंबर मंथ तक आएगा। और तो और कितनी वैकेंसीज आएंगी, कितना सीट्स जो है खाली रहेगा, कितना वैकेंट है इररेस्पेक्टिव ऑफ योर पोस्ट, इसका जो इन्फॉर्मेशन अभी तक मेरे पास नहीं है। ठीक है, but I will try my best to give you exact information regarding your vacant seats respective irrespective of your post. ठीक है, तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा फ्रेंड्स। बट मैं यह कहना चाहता हूँ, तीसरा जो चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि आप सभी लोग अभी के वी एस की वैकेंसी आने वाली है, यू पी एल टी ग्रेड की वैकेंसी आने वाली है, इसके लिए आप प्रिपेयर कीजिए। ठीक है, अब जो हो चुका है, जिसने अपने परिणाम दे चुके हो, देख चुके हो, अपना बेस्ट एफर्ट लगा चुके हो, यदि नहीं हुआ है that is not a big issue. ठीक है, move ahead, go ahead and do well in your upcoming examination. Okay, so friends, मैं आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि जो हुआ है सो हो गया है, अब तो वो वापस आने वाला नहीं है। कब तक वेटिंग लिस्ट जारी नहीं होगी और कब तक आप वेट करते रहेंगे। ठीक है, देखिए जो वेटिंग लिस्ट जारी, जो पहले जो एक तरीके से प्रेडिक्शन था कि आप लोगों का जो NVS WAITING LIST जो आएगा बहुत ज़्यादा ह्यूज मात्रा में आएगी, वैकेंसी जो वैकेंट वैकेंसी जो रहेंगी बहुत रहेंगी। लेकिन फ्रेंड्स अभी का जो सिनेरियो चल रहा है उसमें बहुत कम वैकेंट सीट्स बची होंगी, बिकॉज जो एनवीएस की ज्वाइनिंग थी बहुत फास्ट, बहुत जल्दी हो गई थी। यही ज्वाइनिंग यदि दिसंबर तक होती, ठीक है, यही ज्वाइनिंग अगर दिसंबर तक होती तो क्या होता कि बहुत सारी सीटें आपको खाली दिखने को मिलती, बिकॉज यह जो ज्वाइनिंग अगर दिसंबर तक होती तो कैसे सीट्स जो है खाली रहते, क्योंकि UP T UP TGT and PGT का रिजल्ट जो है आ चुका है और उनका जो कॉलेज अलॉटमेंट जो है, असाइनमेंट जो है उनका जारी हो चुका है। तो यहाँ पर कुछ बच्चे जो हैं ज्वाइन कर जाते हैं स्टेट में, ठीक है। फिर उसके बाद डी ट्रिपल एस बी का जो रिजल्ट आया हुआ है, इसके लिए क्या है, इसमें भी कुछ बच्चे चले जाते हैं। अगर इनको अगर चॉइस मांगते कि नहीं एन वी एस ज्वाइन करूँ या U P T G T या D triple S B join करूँ, तो most of the candidates, most of the teachers would like to join their state job, okay, और D triple S B job besides the N V S job. So friends, यहाँ पर जो मैं बता देना चाहता हूँ आपको कि यह जो वैकेंसी है, अभी वैकेंट सीट जो नंबर ऑफ वैकेंट सीट्स है बहुत कम रहेगी, ठीक है। बट मैं, मैं जहाँ तक जानता हूँ एस सी और एस टी कैटेगरी में जो वैकेंट सीट है इसमें बची रहेगी और इसमें कुछ सीट्स जो है मुझे भी पता है कि किस सब्जेक्ट्स में कितनी सीट्स बची है, इसका मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। बट एस सी एस टी वाले तैयार रहें, उनके लिए काफ़ी सीट्स जो है वैकेंट हैं, ठीक है। नंबर टू, देखिए अभी जो वैकेंसी आने वाली है वो के वी एस की आएगी और यूपी एल टी ग्रेड की आएगी वैकेंसी, ठीक है। इसके लिए मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को सूचित करूंगा कि कब यह वैकेंसी आएगी, नोटिफिकेशन जैसे ही जारी होगा मैं बताऊंगा। और तो और अभी जो एग्ज़ाम है, जितने लोग हमारे पीजी हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं इन फिजिकल एजुकेशन, उनका जो एग्ज़ाम है अभी नेट का, यूजीसी नेट का एग्ज़ाम है फिफ्टींथ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। But till now there is no any particular date for assign for physical education exam. So friends, जो नेट का जो एग्ज़ाम है इसके लिए आप प्रिपेयर कीजिए। जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो नेट का प्रिपेयर, प्रिपरेशन कर रहे हैं वो मेरे चैनल के माध्यम से प्रिपेयर कर सकते हैं। अभी जो मेरा अगला वीडियो होगा that will be very much useful for your upcoming examination. So channel पर बने रहिए फ्रेंड्स, और वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day.